Good afternoon children, welcome to my YouTube channel. बच्चों आज हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज 6.5 का क्वेश्चन नंबर वन। और क्वेश्चन नंबर वन में क्या बोला है, the sides of triangles are given below, determine which of them are right triangles. In case of the right triangle write the length of its hypotenuse. तो देखो बच्चों क्या बोला है कि हमारे पास जो है कुछ एक साइड्स दी हुई हैं ट्राइंगल की, और हमें जो है वो ये चेक करके बताना है कि क्या ये जो तीन साइड्स दी हैं ये किसी राइट एंगल ट्राइंगल की हैं, और अगर राइट एंगल ट्राइंगल की साइड्स हैं तो उसका जो हाइपोटेन्यूज है उसकी हमें लेंथ लिखनी है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पार्ट से। फर्स्ट पार्ट में हमारे पास दिया है seven centimetre, twenty four centimetre and twenty five centimetre. Okay, तो सबसे पहले तो हम इनको लेट कर देते हैं, इनको नेम दे देंगे। Let A equals to seven centimetre, B equals to twenty four centimetre and C equals to twenty five centimetre. अब देखो बच्चों, राइट एंगल ट्राइंगल में जो सबसे लॉन्गेस्ट साइड होती है वो हाइपोटेन्यूज होता है और वही सबसे लार्जर होती है। तो इसमें हम देखो इन तीनों में लार्जर क्या है, सेवन, ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फाइव। ट्वेंटी फाइव सबसे लार्जर है, तो हम ले लेंगे C इक्वल्स टू ट्वेंटी फाइव और सी का स्क्वायर कर लेंगे। सी का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर मतलब सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, तो हमारे पास सी का स्क्वायर सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव आ गया। अब हमें चेक करना है कि क्या ये जो दो साइड्स बची है हमारे पास, इनके स्क्वायर का सम जो है वो इस थर्ड साइड के स्क्वायर का जो जिसका स्क्वायर आया है इसके इक्वल है या नहीं है। सो हम चेक करेंगे A square plus B square. A क्या है बच्चों सेवन और बी है twenty four. Seven forty nine होता है सेवन का स्क्वायर और ट्वेंटी फोर का five hundred seventy six. Okay, so इनको प्लस करेंगे five eleven twelve six hundred twenty five. Okay आ गया बच्चों। देखो जो थर्ड साइड है उसका स्क्वायर है सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव और ये जो दो साइड्स बची थी इनके स्क्वायर का सम भी आ गया सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। तो इसका मतलब क्या हुआ बच्चों कि हमारे पास जो तीन साइड्स दी हैं वो राइट एंगल ट्राइंगल की साइड्स हैं। सो हम लिख सकते हैं yes given are the sides of a right angled triangle. और अगर ये राइट एंगल ट्राइंगल है so the length of hypotenuse, क्योंकि हमें बोला है write the length of hypotenuse, the length of its hypotenuse हाइपोटेन्यूज कितना आ गया? इक्वल्स टू ट्वेंटी फाइव। ओके, ये है बच्चों फर्स्ट पार्ट का आंसर। अब है सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट में हमारे पास क्या क्या दिया है? साइड्स हैं three centimetre, eight centimetre and six centimetre. तो इसमें भी बच्चों हमारे पास क्या हो जाएगा? लेट ए आ जाएगा थ्री सेंटीमीटर, बी हो जाएगा एट सेंटीमीटर एंड सी हो जाएगा सिक्स सेंटीमीटर। अब देखो इसमें लार्जेस्ट साइड कौन सी है? एट सेंटीमीटर है, बी। तो हम कर लेंगे नाउ बी स्क्वायर, बी क्या है एट और एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, ये आ गया। नाउ अब हमारे पास क्या क्या बची हैं दो, A square plus B square, इनको भी चेक करेंगे क्या इनके स्क्वायर का सम इसके इक्वल आएगा या नहीं। ओके, ए क्या है थ्री और सॉरी बी नहीं है बच्चों, सी है, बी हमने निकाल दिया है, पहले ही बड़ा था वो, और six square nine plus thirty six, okay ये आ गया बच्चों forty five. So therefore sixty four is not equals to forty five या forty five is not equals to किसके, फोर्टी फाइव, सिक्सटी फोर के। सो हम लिखेंगे no, the given sides are not the sides of a right angled triangle. अगर इक्वल नहीं है बच्चों तो नहीं होंगी, और यहाँ पे हमारे पास इक्वल आ गई थी फर्स्ट केस में। ओके, अब, अब है बच्चों नेक्स्ट, नेक्स्ट पार्ट है हमारे पास कौन सा? ओके, नेक्स्ट पार्ट है थर्ड। थर्ड पार्ट में हमारे पास है fifty centimetre, eighty centimetre and hundred centimetre. इनको भी लेट कर लेते हैं। Let A equals to fifty centimetre और B equals to eighty centimetre and C equals to hundred centimetre. तो अब हंड्रेड उसमें बड़ा है, सो अब नाउ अब हम क्या कर लेंगे, सी का स्क्वायर जो बड़ी साइड है उसका स्क्वायर कर लेंगे, हंड्रेड का स्क्वायर, और हंड्रेड का स्क्वायर आ गया बच्चों टेन थाउजेंड, चार जीरो आ जाएगी। अब चेक करते हैं क्या A square plus B square जो है वो इसके इक्वल है या नहीं।
So 50 square plus 80 square, 50 का स्क्वायर 2500, 80 का स्क्वायर 6400, 6400 और 2500। नो, ये नहीं आ रहा है बच्चों, क्योंकि हमारे पास जो है वो इक्वल नहीं है ये साइड। ये आ गया 8900। सो हम लिखेंगे नो। क्यों? क्योंकि जो हमारे पास 8900 है वो किसके इक्वल नहीं है, वो सी के स्क्वायर के इक्वल नहीं है, मतलब सी के स्क्वायर के इक्वल नहीं है, नॉट इक्वल्स टू 10,000। तो इसका भी क्या आ जाएगा बच्चों, इसका भी आ जाएगा no, these are not equals to this, so these are not the side of a कैसा ट्राइंगल बोला था, राइट एंगल्ड ट्राइंगल। ओके, ये हो गए बच्चों तीन पार्ट। अब है इसका चौथा पार्ट। फोर्थ पार्ट में क्या दिया है, 13 centimetre, 12 centimetre and 5 centimetres. Okay, अब इनको चेक करते हैं। Let A equals to 13 centimetre, B equals to 12 centimetre and C equals to 5 centimetre. तो इसमें देखो बच्चों सबसे बड़ी कौन सी साइड है, ए। सो ए जो है वो लार्जर साइड है। सो अब हम क्या कर लेंगे, ए का स्क्वायर, जो लार्जर साइड है उसका स्क्वायर कर लेंगे और उसका स्क्वायर आ गया 13 का स्क्वायर 169। ओके, अब जो दो साइड्स बची हैं इनको भी चेक करेंगे, क्या इन दोनों के स्क्वायर का सम 169 के इक्वल होगा, मतलब ए स्क्वायर के इक्वल होगा या नहीं होगा। So now B square plus C square equals to 12 square plus 5 square, 144 and 25। Okay, इनको प्लस करेंगे 169, तो इसका आएगा यस 169 किसके इक्वल है, इक्वल्स टू ए स्क्वायर, और ए स्क्वायर क्या है, वो भी 169 ही है। तो इसका आएगा yes, yes these are the sides of a A right angled triangle. Okay, and or the length of the hyper length of its hypotenuse इसकी हाइपोटेन्यूज की लेंथ जो है वो कितनी होगी बच्चों? थर्टीन सेंटीमीटर। थर्टीन सेंटीमीटर क्यों? क्योंकि ये थर्टीन जो थर्ट ए है, ए की वैल्यू है थर्टीन, वो सबसे बड़ी साइड है। तो यही हमें चेक करना था कि क्या राइट एंगल ट्राइंगल की साइड्स हैं या नहीं है। आई होप आपको समझ आ गया बच्चों। समझ आ गया तो प्लीज़ प्रैक्टिस करना और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you so much.